हावडा ग्यान पीट विद्याले का 47 वी स्थापना दिवस मनाया गया। सबसे पहले स्कूल की प्रधाना चारे लाल जी शुकला ने मंत्रो चारण के साथ गणीश जी की पूजा अर्चना की। तक पर शाथ उन्हों ने बताया कि 47 वर्षों से हावडा ग्यान पीट विद्याले गरी बच्चों को सिख्षा दे कर बच्चों को समाज के मुखिधारा में लाने का कारे कर रही है। और इसे उदेशी को लेकर दो जन्वरी 1974 को हावडा ग्यानपीट विद्याले की स्थापना स्वर्गिय भगवती प्रसाद शुकला डॉक्टर शाली ग्राम शुकला वकई लोगों के अथक प्रयास से हावडा के 60 बन बिहारी बोस रोड हावडा एक में की गई इस मौके पर मौझूद भी इमपाठक वरिष्ट सिक्षक संतोष तिवारी ने कहा है कि ऐसे विद्याले को समाजिक लोगों और सरकार के साथ साथ हम सभी लोगों को ध्यान देने की काफी जरुरत है तो वहीं भी के तिवारी सुजाता पांडे, राजकुमार गुपता, गणमाने लोग उपसित थे, छात्रों में फल और सिक्षन समागरी दी गई, स्कूल की संचालक सुनिल शुकला ने कहा है कि सामाज और देश का विकास तदी संभव है जब देश का हर बच्चा सिक्षित होगा, इसके लिए हम सब को साथ मिलकर, इसके लिए हम सब की साथ सर करकार को भी विद्यालियों के विकास के लिए और ठोस कदम उठाने की जरुरत है, हमने आज अपने जीवन में सफलता हसिल कर ले, क्योंकि हमारे मन को पीड़ा को कोई समझ रहा है, इसका मतलब कहीं न कहीं मैं अच्छा जगह पर काम कर रहा हूं, हर आत्मी का होत्यास होत है, और उन्होंने मेरे मन के भाव को समझा, और हमें आसा है नेपन विश्वास है, कि हम एक दिन आप लोग का असिरबात से जरूर शफलोंगे, और दोस सब्द में और बलूँगा, क्योंकि हमारे जो दादाजी हैं, जिसे बड़े पापा ने भी बताया, कि जब वो जाते हैं, जिसे बड़े थे, तो 35 आदम उनको छोड़ने के लिए आते थे, क्योंकि वो समाज से जुड़े थे, सबको अपना समझते थे, और मैंने एक बार उनसे ऐसे ऐचाने के बैठा था, उनसे बोला कि आप स्कूल क्यों बनवाएं, इसे अच्छा कोई छोटा सा दुकान ह की खिए होते तो उसे कमस कम नहीं चलाते तो भाड़ा वटिया रहाता, हम लोका वे जिए आपनू बना, उन्होंने बोला कि एक बिद्याले के चलना मतलब एक आपको समाज का चलना हो, विद्याले के चलने को